दोस्तों, आज मैं एक शायरी से शुरुआत कर रहा हूँ। रख हौसला ओ मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। रख हौसला ओ मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ओ मंजिल की राही, आपको मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। दोस्तों, एक वक्त की कहानी है, गांव देहात में जब कोई बच्चा लगातार मेहनत करता है और मेहनत करने के बाद उसकी मंजिल नहीं मिलता है तो टूट जाता है। लेकिन हम सब जानते हैं कि मेहनत करने के बाद इंसान कामयाब हो जाता है। वैसे ही एक वक्त की कहानी है, एक मेरा दोस्त हमेशा गांव घर से दूर रहा, क्योंकि उनके घर के गार्जियन उसके पिताजी और उनके दादाजी, यूँ कहा जाए कि उनका फाइनेंशियल कंडीशन बहुत मजबूत थी। पिताजी साहूकार थे, दादाजी गांव में दुकान चलाते थे। घर का आर्थिक स्थिति बहुत अच्छा था और घर का इकलौता बेटा था। तो पूरे परिवार ने सोचा कि क्यों ना इस बच्चे को कुछ खास पढ़ाया जाए। बच्चा को घर से बाहर भेजा गया शहर में। शहर में जाकर पूरी पढ़ाई किया, मैट्रिक लिखा, मैट्रिक में 72% लाया। फिर इंटरमीडिएट में गया, इंटरमीडिएट में भी दो साल वक्त बिताया, वहाँ पर भी उन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया। फिर आई बारी ग्रेजुएशन की, ग्रेजुएशन भी लिखा, उसमें भी नंबर बहुत अच्छा रहा। अब घर के गार्जियन को लगने लगा कि इस बच्चे में कुछ खास है, इसको तो अच्छा अफसर बनाना है, बेहतर पढ़ाना है। और इसको सोच कर कहा कि बेटा अब तू शहर में ही रह के पढ़ाई करना। और फिर वहाँ रह के वो पढ़ाई करने लगा। कभी-कभी जब गांव घर में आता था तो अक्सर हम उनसे मिलते थे, उनसे बात करते थे, तो उनकी पढ़ाई की जायज़ा लेते थे, भाई कैसे पढ़ाई चल रहा है, पढ़ाई लिखाई क्या हो रहा है, कैसे पढ़ाई करते हो। तो अक्सर बताया करता था कि पढ़ाई लिखाई बहुत अच्छा हो रहा है, पढ़ने में मज़ा भी आता है, हर बात भी अच्छा क्यों ना हो। गांव और शहर का जो फासला है, शहर में अच्छे अच्छे दोस्त, अच्छे अच्छे जगह, अच्छे अच्छे लाइब्रेरी, कॉलेज, तमाम चीज़ मिल जाते हैं। लेकिन गांव देहात में ये व्यवस्था नहीं होता है। अगर ये चीज़ को पाना है तो आपको शहर की ओर जाना होगा, तभी आपको वो चीज़ मिलता है। लेकिन गांव घर का बच्चा भी कमज़ोर नहीं होता है। बस ये हुआ कि आप अपनी हुनर को पहचानें कि ईश्वर ने आप में आपको कौन सा हुनर दिया है। अगर आप अपनी हुनर को पहचान लें तो आप भी किसी भी मंजिल में नाकाम नहीं होंगे, आपको कामयाबी मिलेगी।
तो अक्सर वो रांची में रह के पढ़ाई करता था। पढ़ाई करके एक नहीं बहुत सारे जनरल कंपटीशन का उन्होंने परीक्षा दिया। कई बार पुलिस का परीक्षा दिया, बैंक का परीक्षा दिया, बैंक सीओ का परीक्षा दिया, रेलवे का परीक्षा दिया। ऐसे करते करते उन्होंने सात बार परीक्षा दिया, लेकिन बदकिस्मती से एक भी परीक्षा ने उन्होंने पास नहीं कर सका। सारे के सारे परीक्षा नाकाम रहे, उसमें उनका अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा। उनको लगने लगा कि शायद जॉब तो है लेकिन मेरे लिए जॉब नहीं है, मेरे बस का बात नहीं है, हम जॉब नहीं कर सकते हैं। क्योंकि बंदा इससे पहले सात बार परीक्षा लिख चुका था और सबका सब में उसे नाकामी ही मिली थी। जब इंसान किसी चीज़ को बार बार कोशिश करता है, उसमें नाकामी मिल जाता है, तो लगता है कि अब हम उसके काबिल नहीं हैं, हम उस चीज़ को नहीं कर पाएंगे, क्योंकि ये बहुत हार्ड है। लेकिन उन्होंने इस चीज़ को कभी सोचा नहीं, उनको नेगेटिव सोच को अपने दिमाग में कभी आने नहीं दिया, हमेशा पॉजिटिव सोच रखा। सात बार नाकाम होने के बाद भी उन्होंने लगातार मेहनत करता रहा। फिर वक्त आया 2018 का, झारखंड सरकार ने दारोगा का एग्ज़ाम निकाला। उस एग्ज़ाम में उस बच्चा ने भी फॉर्म को भरा, नाउम्मीद होकर, क्योंकि इससे पहले तो सात बार उन्होंने परीक्षा दिया था और सारे के सारे परीक्षा में नाकाम हुए थे, लेकिन परीक्षा का फॉर्म उन्होंने भर दिया और उसका जोरों से मेहनत करने लगा। बारी आई परीक्षा लिखने की, गया, परीक्षा दिया। तो फिर उन्होंने परीक्षा दिया, परीक्षा लिख के आया, लेकिन दिल में बहुत सारा डर समाया हुआ है कि सात बार की तरह आठवां बार भी कहीं नाकाम ना हो जाए। लेकिन इस बार ऐसा नहीं हुआ, उसका रिजल्ट अव्वल रहा, सफल हो गया। अब उनको उम्मीद जगने लगा कि हमें अब नौकरी मिल सकती है। बात आई रनिंग की, फिर उन्होंने रनिंग की तैयारी करने लगा। उसके बाद जी तोड़ गांव, घर, शहर, जहां मौका मिलता उन्होंने हर सुबह शाम दौड़ता था। दौड़ के दौड़ के खुद को इतना स्ट्रांग किया और फिर दौड़ भी निकाल लिया। अब उनको लगने लगा कि अब तो मुझे नौकरी मिल ही जाएगी। उसके बाद से उन्होंने फिर से मेहनत करना शुरू किया, बार बार दौड़ लगाई, मेहनत की, तमाम चीज़ किया। अब बारी आई मेडिकल की, फिर दिल में डर समाने लगा। और ऐसा होता भी है कि आप सभी चीज़ें पास हो, आपका मेडिकल रिपोर्ट सही नहीं आता, आपको नाकाम कर दिया जाता है। डर समाने लगा, कहीं फिर सातवीं बार की तरह आठवीं बार भी मेरा रिजल्ट इस मकाम पर पहुंच के कहीं हम फेल ना हो जाए। लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, क्योंकि इन्होंने अपनी दिल को इतना मजबूत कर लिया था, ईश्वर भी इनके साथ था कि तुमने इतना मेहनत किया है, तुम्हारी हर मेहनत का आज आपको फल मिल के रहेगा। और उनका मेडिकल रिपोर्ट भी बहुत अच्छा रहा।
फिर दो महीना बाद फिर देखा कि वो जब रिजल्ट जारी हुआ तो बंदा का नाम जॉब का मेरिट लिस्ट में नाम आ गया। पूरे परिवार वाले खुशी से उछल पड़े कि अब नौकरी लग गई। उसके बाद ज्वाइनिंग लेटर आया, फिर ज्वाइनिंग लेटर आया, फिर उन्हें ट्रेनिंग करने के लिए नौ महीना के लिए अपने घर से बाहर हजारीबाग रांची ज़िला से कुछ दूरी पर है, वहाँ पर चला गया। नौ महीना वहाँ रह कर ट्रेनिंग किया। उसके बाद अभी वो फ़िलहाल जमशेदपुर का सरायकेला खरसावां में कार्यरत है, नौकरी कर रहे हैं। दोस्त, मैंने इस कहानी को इसलिए बताया कि ज़िंदगी में कुछ भी चीज़ नामुमकिन नहीं है। अगर दिल से कुछ भी चीज़ करने की ठान लिया जाए, सोच लिया जाए, तो दुनिया की सारी कायनात आपको उस मंजिल को मिलाने में लग जाते हैं। इसलिए मैं यही कहूँगा कि कभी हिम्मत ना हारे, कभी खुद को कमज़ोर ना सोचे। ईश्वर ने आपको भी खास बनाया है, आप में भी हुनर है। ज़रूरत है आपको अपने हुनर को पहचानने की। अगर आप अपने हुनर को पहचान लिए तो दुनिया की कोई ताकत आपको उस मंजिल को पाने से हरा नहीं सकती है। आपको उस मंजिल मिल के रहेगा, लेकिन ज़रूरत है आपको मेहनत करने की, सब्र करने की और जी तोड़ मेहनत करने की। एक ना एक दिन आप कामयाब हो जाओगे। जिस तरह की इन्होंने, जिस बच्चा का मैंने कहानी सुनाया वो कामयाब हुआ, ठीक उसी प्रकार से आप भी कामयाब हो जाओगे। दोस्तों, ये मेरा फर्स्ट स्टोरी वीडियो है। इस प्रकार की वीडियो मैं आपके बीच फिर से लेकर लेकर आऊँगा। अगर वीडियो अच्छी लगे, मेरी कहानी, मेरी स्टोरी अगर अच्छी लगे तो आप दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी प्यारी प्यारी राय विचार हमारे साथ साझा करें, ताकि मैं आपके लिए उस प्रकार की और भी वीडियो लेकर आऊँ। अब तक के लिए बने रहे the u2 blog के साथ। धन्यवाद।